जब किसी देश में संकट आता है तो कोई masiha बनकर उस देश को बचाता है। ऐसा ही कुछ 1907 में हुआ था जब US के banks की गलती के कारण पूरी की पूरी US economy खत्म होने के कगार पे थी और उसको बचाया JP Morgan ने। अब उस समय US की सरकार ने सरकारी बॉन्ड खरीद के market में पैसा बढ़ा दिया। बढ़ा हुआ पैसा banks के पास पहुंचा, banks ने लोन देने शुरू कर दिए और ऐसे ही कुछ लोन्स कुछ स्टॉक ब्रोकर्स के पास पहुंच गए। इन स्टॉक ब्रोकर्स ने कुछ ऐसी कंपनी में पैसा लगा दिया जो आगे जाके बंद हो गई। यही कंपनीज बंद हुई तो ब्रोकर बंद हुए, ब्रोकर बंद हुए तो banks बंद हुए। एक तरीके से पूरा का पूरा US का economy system हिल गया। अब जब इस खतरे की घंटी की आवाज JP Morgan के पास पहुंची तो अपनी छुट्टियां छोड़ के वापस New York पहुंचे। 2.5 crore dollar US की सरकार की जेब में डाला ताकि market में जो फ्लक्चुएशन आई है वो स्मूथ हो सके। और फिर उसी सरकार के साथ मिलकर बड़ी बड़ी कंपनीज के मैनेजमेंट और US के Bankers को अपनी library में बुलाया, दरवाजा बंद कर दिया और सबको कहा गया अपना कमाया हुआ पैसे में से थोड़ा सा हिस्सा वापस banks के थ्रू market में पहुंचाओ, liquidity ठीक होगी और economy भी। और यहीं से US में सेंट्रल बैंकिंग मतलब federal reserve system की शुरुआत हुई। 1907 में जो रिसेशन आ सकता था नहीं आया।